महीना चल रहा है वह मार्च का चुका है इस टाइम पर आपको संबर्ण और यूगें से संटैंट बहुत जल्दी से हो जाएगा विकिस इस टाइम पर हमारी जैकेट्स हमारी स्वेटर्स रिमूब होना स्टार्ट हो जाती है इस टाइम पर हमारी संटैंट इस टाइम हो ड़ाता है यहाएग फिस टाइम हो रहा है यह की सिर्स पर्लिट वहाहести संस्क्रीन के सब्सक्रीन का little जिसमें मैंने clearly आपको सारी information तो already दे रिखी है बट still मुझे उसमे comments आ ही जाते हैं सारे comments को मैंने यहाँ पर note कर लिया है और सारे comments का उन सारे questions का मैं यहाँ पर answer देने वाली हूँ Mostly जो भी comments मुझे similar लगे थे same question थे तो मैंने उने repeat नहीं किया है सबको मैंने एक ही question बना के यहाँ पर वीडियो आपके साथ share करूँ जान लेते हैं आप लोग ने मुझे क्या क्या question पूछे थे first question is क्या हमें sunscreen windows में लगाना चाहिए या फिर summers में लगाना चाहिए means windows में इसकी need है या नहीं हमें sunscreen क्यों यूज करना चाहिए हमें sunscreen कौन सी वाली यूज करना चाहिए SPF का मतलब क्या होता है हमें से reapply कब करना चाहिए कौन सी age वाली से यूज कर सकते है sunscreen की कितने forms होते है A++ का मतलब क्या होता है कौन कौन से skin type से यूज कर सकते all over काफी सारे में चाहिए और सबको मैं इस वीडियो में कवर किया है and last time मैं आपको बताऊंगी मैं कौन से sunscreen प्रिफर करती है first question is why use sunscreen हमें sunscreen क्यों यूज करना चाहिए so yeah the answer is if you love your skin and don't want to damage your skin anymore so use it right now अगर आपको प्यार करते हो अपनी आपको आपको आगे बताऊंगी क्या कैस के damage होते है हमारे skin में आपको sunscreen को जरूर यूज करना चाहिए as soon as possible on low prevention is better than cure अगा prevention पे पहले ही ध्यान दे दोगी precautions पहले ही ले लोगी तो आपको कोई भी disease हो पाईगी sun tan is also a disease for our skin our skin का complexion कोई हमारे skin का कोई सा भी टोन हो हमारे डाप में आता हो या फिर फेर में आता हो अगर हम सूरज की रोष्णी को face करते हैं हमारे skin को tan भी देती है burn भी गरती है एक बार tanning हो जाती है skin burn हो जाती तो उसको दुबारा से ठीक करना बहुत ज़दा मुश्किल हो जाता है simple answer है कि आपको sunscreens जरूर यूज करना है sunscreens आपके skin में एक layer प्रवाइड करता है जिससे आपके skin में बिल्कुल भी tan या damage नहीं होता है and the next question is sunscreens कौन कौन यूज कर सकता है so if you are teenager अगर आप आप कर सकते हो 13 से आप इसे इजी ले लगा सकते हो सूरज है उसकी UVA and UVB rays होती है जो बहुत सदा हामफूल होती है UVA का मतलब एजिंग से समझ सकते हो UVA हामफूल rays हमारी स्किन के कॉन्डैक्ट में आती है स्किन में रिंकल्स, डाक सक्कल्स, पिग्मेंटेशन बनना स्टार्ट हो जाते है and रही बात UVB की is also a harmful rays जो हमारी outer layer को it means epidermis को damage करती है हमारी स्किन की collagen tissue को भी अच्छी से damage कर देती है UV harmful rays हमारी स्किन कैंसर का भी एक रीजन बन जाती है तो यह अब बात कर लेते हैं SPF का मतलब क्या होता है SPF full form is sun protecting factor जितने जादा sun protecting factor होंगे उतना जादा आपकी skin को यह protection प्रवाइट करता है तो अब बात कर लेते हैं how to use it इससे related मुझे काफी सारी question आ जाते हैं कि हमें इस skin care के बात करना मेकप के बात करना है मेकप से पहले करना है अगर हम मेकप से पहले कर देंगे इस skin को यह protect कैसे करेगा after CTM process CTM means cleansing, toning and moisturizing इसके बाद आपको sunscreen को apply करना है then आपको make-up apply करना है जो भी आपका regular make-up होगा whatever वह आप apply करके इससे बाहर जा सकते हो and make sure आपको 15-30 minutes पहले sunscreen apply करना है इसको थोड़ा से टाइम लगता है सेटल होने के लिए and अपना work स्टार्ट करना है लोग संस्क्रीन लगाते साथ बहार निगल जाते हैं तो उसमों को कोई भी benefit नहीं मिलेग इस skin में premature aging signs आते है it means wrinkles आते है जुर्यां आ जाती है dark pigmented area बन जाते है किसी किसी के तो काफी सारा pigmentation हो जाता है circles आ जाते है skin cancer की problem हो सती है skin collagen tissue damage होता है एक comment मुझे ऐसा भी आया था कि sun से बस protection ही लेते रहेंगे तो हमें vitamin D कैसे मिलेगा इसका answer simple सा है कि अगर पूजर करते है तो आपको tanning burn and जितने भी मैंने आपको disadvantages आपके साथ कांट करें वह सारी problems आपको देख करें next question is कौंसे skin type के ले कैसा sunscreen जाता है वह भी मैं आपके साथ शेयर करती हूं तोने भी oily skin वाले होते हैं उन सब को skin care products में gel based या फिर water based products use करने चाहिए dry skin के हैं उनको lotion में creamy oil based product use करने चाहिए normal वाले तो कोई साभी product use कर सकते हैं PA++++ इसका मतलब क्या होता है so actually it is kind of a factor of sunscreen ये वी sunscreen का एट factor के रूप में ही काम करता है मारी skin के लिए अगर आपके sunscreen में SPF प्लस आपके sunscreen में PA++++ PA++++ इस तरह के factor देखने को मिलते है it means आपका sunscreen बिल्कुल first class होने वाला है next question आता है कि हम इसे reapply कब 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 करना है अगर आपका SPF 30 से नीचे है तो आपको definitely इसे reapply करने की जुरूत है it means आपको हर 2 घंटे में और 3 घंटे में रियाप्लाइ करना हो next is कौन कौन से फॉर्म में sunscreen अवेलेबल होते है first आपका powder फॉर्म में आता है जो oily skin काफी best result देता है इसे आपका oil control भी हो जाता है creamy form lotion में भी आजाता है जो dry skin काफी best result देता है उनकी skin बिल भी dry नहीं हो पाती है next आपका oily skin के जेल फॉर्म में भी अवेलेबल होते हैं आपके सारे मेकप कॉस्मेटिक्स में skin care products में भी SPF परवाइब किया जाता है so yeah I am using this product which is in the range of Sloka of Modicare sunscreen cream SPF 30 it is also PA++++ has go to cola and cucumber and it is for all skin types suitable so ये मेरे ले कैसे वर्ट करता है मेरे ले कैसा कैसा असर किया है कैसा मेरा experience रहा है इसके साथ इसका price इसके ingredients इसके पूरी details already मैं separate video में share कर चुकियो अगर आप interested हो तो आप मेरे चैनल पर जरूर विजिट करिए का महाँ पर आपको इसकी separate video देखनी को जरूर विलेगी यह आपका समझ बिलकुल भी tanning के साथ नहीं जाना चाहिए I hope आपके लिए वीडियो helpful रही हो अगर रही हो तो make sure like and channel को subscribe किये भीना मच जाना and मेरे चैनल पर आप 50K subscribers जल्दी से जाए करिए